हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो स्टूडेंट, आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन square root चैप्टर से है। Find the square root of decimal numbers. ठीक है, दशमलव संख्याओं का वर्गमूल कितना होगा, तो हम इस video में देखेंगे। तो बने रहिए इस video में अंत तक ताकि आप इसको सही से सीख पाएँ। हमारे पास जो नंबर है वो है 42.25, 42.25। इसका हमें क्या निकालना है, वर्गमूल निकालना है, square root निकालना है। तो सबसे पहले देखो हम क्या करते हैं, ये हमारा राइट साइड है और इधर से हम दो दो नंबर का एक ग्रुप बनाएंगे जिनको हम कहेंगे पेयर। तो फर्स्ट पेयर ये है और सेकंड पेयर ये है। दो दो नंबर को हमने एक साथ ले लिया। अब हम इधर से शुरू करेंगे, ये हमारा लेफ्ट साइड है पहला पेयर, ठीक है, कितना है 42। तो हम इसको देखेंगे कि भाई ये किसके स्क्वायर में आता है। तो अगर आप देखो तो 6 का स्क्वायर होता है 36 और 7 का स्क्वायर होता है 49। तो 42 जो है वो इससे छोटा है तो इसको नहीं लेंगे, इसको लेंगे, ठीक है, यानी कि 6 का स्क्वायर 36 लेंगे। अब ये जो नंबर है 6, इसको हम यहाँ पे राइट करेंगे डिवाइजर में और इसी को हम क्वोशिएंट में भी राइट करेंगे, ठीक है, यहाँ भी 6 राइट कर लेंगे और यहाँ भी 6 राइट कर लेंगे। और ये जो स्क्वायर नंबर है 36, इसको हम इसके नीचे राइट कर देंगे। अब हम 42 में से 36 को माइनस कर लेंगे तो ये जाके इससे कैरी ले लेगा, इनके पास हो जाएगा 12, 12 माइनस 6 बिकम 6 और 3 माइनस 3 बिकम 0। अब इसमें क्या होगा कि यहाँ पर ये जो क्वोशिएंट होता है इसको हमें ऐड करना होता है, ठीक है, यानी कि जो क्वोशिएंट में आया हो वो यहाँ पर हम ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद में सबसे पहले यहाँ पर एक डिजिट लिखने के लिए स्पेस छोड़ देंगे। 6 प्लस 6 कितना होगा, 12, 6 प्लस 6 12, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए डेसिमल है तो सबसे पहले यहाँ पर हम डेसिमल लगा देंगे। ये जो पूरा पेयर है 2 5 इसको राइट कर लेंगे। एक नंबर मत लिखना, दोनों एक साथ लिखना, यानी कि 25 एक साथ हम यहाँ पर लिखेंगे। अब हमारे पास हो गया 625। अब ये जो जगह है ना, यहाँ पर हमें ऐसा डिजिट भरना है, उसी डिजिट से मल्टीप्लाई भी करना है ताकि ये इतना आ जाए या फिर इससे छोटा आ जाए, बड़ा नहीं लेना है, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पर हमने रखा है यहाँ पर 12 और मान लीजिए यहाँ पर n इंटू एन करना है, तो 12 के प्लेस पर मान लीजिए मैं लेता हूँ 2, कितना लेता हूँ यहाँ पे 2 लेता हूँ, 2 से मल्टीप्लाई भी करता हूँ तो कितना होगा, 2 टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू। ये तो बहुत छोटा है तो मैं पहले 4 लेके चेक करता हूँ। यहाँ पे कितना रख के चेक करूँगा, 4, तो 4 से मल्टीप्लाई भी करूँगा। जो यहाँ पर रखना है उसी से मल्टीप्लाई भी करना है, ठीक है। तो 4 4 जा कितना होगा, 16, 1 कैरी, 4 टी जा 8 1 9, 4 1 जा 4, ये भी बहुत छोटा है तो 5 रख के चेक करते हैं।
फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, टू कैरी, फाइव टू जा ten two twelve, one carry, five one जा फाइव वन सिक्स। तो देखिए जब हम फाइव बार ले गए तो ये सिक्स ट्वेंटी फाइव बिल्कुल इक्वल आ गया। तो इसका मतलब ये है कि ये वाला जो फाइव है वो हमें यहाँ पे राइट कर देना है, ये वाला जो फाइव है इसको हमें क्वोशिएंट में राइट कर देना है, और ये वाला जो सिक्स ट्वेंटी फाइव है वो हमें यहाँ पे राइट कर देना है। जब इसको हम माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा जीरो। तो जिस स्टेप में रिमाइंडर हमारा जीरो होता है उसी स्टेप में क्वोशिएंट हमारा आंसर होता है। तो यानी कि इसमें क्वेश्चन में जो आंसर आएगा स्क्वायर रूट वो आ जाएगा square root of 42.25 is equal to 6.5। ये हमारा आंसर होगा। यानी कि 42.25 का वर्गमूल कितना आएगा, 6.5। ये आपका रफ वर्क है, इसे आपको नहीं करना है, ठीक है। ये आपका रफ वर्क है, फेयर वर्क सिर्फ और सिर्फ इतना है। तो आप इसको राइट डाउन कर लीजिए। उम्मीद करता हूँ कि इस video में आप लोगों को समझा पाया होगा। अगर video हेल्पफुल लगा है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।